दोस्तो जेबरा अप्रिका में पाया जाता है इस जानवर की पहचान गोडे और गदो से मिलते जुलती है लेकिन हम गोडे और गदे को तो पालतू रख सकते हैं परन्तो जेबरे जैसे जानवर को हम पालतू नहीं रख सकते क्योंकि यह कापी हमलावर होता है जेबरे की इस समय तीन पर जातिया है मैदानी जेबरा, दूसरा पहड़ी जेबरा, तीसरी साही जेबरा अगर आप या फिर कोई भी जानवर जेबरे पर हमला करता है तो सभी जेबरे इकटे हो जाते हैं और हमलावर को बगाने की कोशिश करते हैं जेबरा ज्यादातर गास, पतियां और जाडियों पर निर्बर रहता है यह उन्हें खा कर गुजारा करता है क्या आपने सुचा है? जब भी आप सडक के किनारे जाते हो तो आप रापको सपेद रंग की पतियां बनी दिखाई देती हैं इन पतियों को हम क्या बोलते हैं? इन पतियों को हम जेबरा कुरोशिंग बोलते हैं क्योंकि जेबरे के सरीर पर सपेद पतियां और काली पतियों की तरह आकरती बनी होती है जेबरे का जीवन चक्रलग 32 वरस्त का होता है जेबरे की अलग-अलग प्रजाइतियों के कारण इसका वोजन तिन से या चार से किलोग अगराम तक हो सकता है आप सभी गा बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए आपको पसंद आए तो लाइक और चनल को सब्सक्राइब जरूर करें